ये गाइज वेलकम टू आवर चैनल बैयोगराफी वितंकीत तो गाइज आज कैसे हो आप लोग आई होप अप लोग अच्छे होगे तो दोस्तो आज की इस वीडियो हम नागमामीट जाकर के लाइफ एच्टाल बैयोगराफी, एज, इंकम और इस वीडियो के लास्ट तक हम नागमामीट जाकर के वईफेड के भी बारें बात करेंगे तो गाइच आप इस चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो गाइच प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन पर क्लिक करके All प्रेस कर दो और हो सके तो दोस्तो इस वीडियो को सेर भी कर दो तो दोस्तो नागमा मीर जाकर का जन चौबिस जनवरे 1992 को बुरगराम हर्याना भारत में एक मुसल्मान परिवार में हुआ था नागमा के बड़े भाई भी है जिनका नाम मुहम्मद अली मिर्जाकर है दोस्तों नागमा मिर्जाकर सेंट एस्टिन स्लाउंस हाइ स्कूल मुंबई से अपने सिक्षा पूरी कर चुकी है और उसके बाद उन्होंनों इन्वर्सिटी ओफ मुंबई में एमकम MBA एंड PGDBM जैसे कोर्स मास्टर डिग्रे हासिल किये दोस्तों नागमा मिर्जाकर पढ़ाई में काफे इंटिलिजेंट भी है नागमा मिर्जाकर एक मौडल, फैसन, ब्लोगर, यूटूबर और टिक्टोक के स्टार है उनकी सफालता दुसरे अस्तरफ बढ़ गई जब उन्होंने 2018 में नागमा ने टिक्टोक पर वीडियो बनाना सुन किया उनके खुबशूरत लिप्सिंग वीडियो धीरे धीरे इसके टाम पर वैराल होने लगे और वो काफी ज़्यादा पपुलर भी हो गया नागमा सोसल मीडिया की एक क्वीन है और सोसल मीडिया पर बहुँ ज़्यादा एक्टिव रहती है तो दोस्तो अब हम नागमा मीड जाकर के फिजकल एस्टेट की बारे में जान लेते हैं तो दोस्तो इनकी लंबाई लगभग 5 फूट 7 इंच है और दोस्तो इनका वजन लगभग 55 केजी है दोस्तो इनकी आखों का रंग भूरा और बालों का रंग हलका भूरा है दोस्तो अब अगर हम नागमा मिट जाकर के फैब्रेट एक्टरेस की बारे बात करें तो इनका फैब्रेट एक्टरेस करीना कपूर, कटरीना कैप और स्वडियारा है और इनका फैब्रेट एक्टर सलमान खान और साहिद कपूर है दोस्तो अगर अगर हम इनके होबी के बारें बात करें कि इनका होबी क्या है तो दोस्तो इनका होबी मेक अप करना डांस करना और टिक टक पर वीडियो बनाना है दोस्तो अब अगर हम नागमा मिट जाकर के इंकम के बारें बात करें तो दोस्तो इनका इंकम लगभग 24-26 लाग पर वर्स है तो दोस्तो अब हम नागमा मिट जाकर के केडियर के बारें में जान लेते हैं तो दोस्तों उन्होंने अपने केडियर की शुरुआत एक बिजनेस डेवलापर को रूप में की थी, वह कई ब्रांड जैसे स्निकर, स्काई बैक्स, सोप हीट, सौपर्स स्टॉप, मैबिलीन, एमाजोन के लिए दिग अपनों में काम कर चुकी है। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले नागमा मीर जाकर का गाना आया था जिसका नाम किसी और नाल है, यूटूबे इस गाने का भीव करोरों में है और इस गाना में नागमा के साथ अवेज दरबाड भी है। दोस्तो टिक टोक एस्टार नागमा मिर्जाकर के टिक टोक पर 10.8 मिलियन से ज़्यादा फोलोवर्स है और दूसर 56 मिलियन से ज़्यादा हट्स मिले हुए है और इनकी फैन फोलोईंग नहीं इनको इंडिया के टिक टोक क्वीन बना दिया है दोस्तो नागमा मिर्जाकर के इ बारे में जान लेते हैं तो दोस्तों कुछ आप वहर की माने तो वह किरियो गुराफर के साथ साथ टिक टोक इस्टाट अवेज दर्बा है जो कि उनको डेट कर रहे हैं जो कि दोनों अपने अपने टिक्टोक एकाउंट पर एक दूसरे के साथ वीडियो बनाकर अपलोड करते रहते हैं हालाक उनमें से किसी ने भी अपने रिष्टे के बारे में एक किसी को नहीं बताया है और एक दूसरे को कवल अच्छे दोस्त ही मानते हैं तो दोस्तो आप वीडियो को यहीं पेंट करते हैं तो दोस्तो आशा करता हूँ कि आपको यह नागमा मिर्जाकर के लाइफ है चालान बियोगराफी अच्छा लागा होगा तो दोस्तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और वीडियो को लाइक भी कीजेगा तो दोस्तों मिलता है भी एक और वीडियो में तब तक लिए जाहिंद वंदे मात्रम